नमस्कार दोस्तों सुवागत है आप सभी का यूटूब चैनल एसकलेपियस आयरुवेदा में दोस्तों आज की सेसन में हम चर्चा करेंगे उमेगा डॉक कैपसूल AWPL के उमेगा डॉक कैपसूल के बार में हम बताएंगे इस वीडियो के मध्यम से हमाच चर्चा करने वाले हैं AWPL का ओमेगा डॉक कैपसूल क्या है इस्तेमाल करने से क्या फायदे है और इस्तेमाल करते समय हमें कौन-कौन सी सावधानिया और कौन-कौन से परहेज बरतने है इत्यादी इन सारी बातों की चर्चा हम इस वीडियो के मध्यम से करेंगे ता आए सबसे पहले हम बात करते हैं ओमेगा डॉक कैपसूल क्या है दोस्तों जैसा कि आप इस्क्रीन पर देख रहे हो ओमेगा डॉक कैपसूल ओमेगा थ्री फैटी एसिड हमारे शरीर और दिमाग के लिए बहुत ही आवशक होते हैं इसे दिमाग का पावर हॉस भी कहा जाता है ओमेगा थ्री हमारे भोजन से फैटी एसिड को अवसे सामिल करना चाहिए ओमेगा 3 सूखे मेवे इत्यादी में पाए जाते हैं हरी पतेदार सबजी ओमेगा 3 हरी पतेदार सबजी एक बड़ा इसका स्रोत है जैसे इसमें पालक हुआ, फुलगो भी हुआ इन सबजियों में ओमेगा 3 की अच्छी मत्रा पाई जाती है लेकिन इनको आप बाहर से आहर में शामिल नहीं कर सकते हो क्योंकि ये फाइबर के अच्छे स्वास्त होते हैं जो कि आपके अच्छे स्वास्त के लिए आवश्चक होते हैं हमारे AWPL के Omega 3 जो प्रोड़क्ट है वो Asclepius Wellness Company के द्वारा बनाये गया एक हरबल प्रोड़क्ट है और ये प्रोड़क्ट जो है AWPL के फुड के टेगरी का प्रोड़क्ट होता है जो कि हमारे शरीर और दिमाग के लिए बहुत ही आवश्चक होता है ऐसा कहा जता है की Omega डॉक केप्सूल जो है ये एक तरह का फीच ओयल है ये हमारे सरीर के लिए हमारे याँखों के लिए हमारे माइंड के लिए कवी अच्छा होता है हमारे हर्ट के लिए भी काफी अच्छा होता है यदि हम बात करें इसके इस्तिमाल का तरीका और इस्तिमाल करते समय कौन-कौन सी साउधानिया बरतनी है तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो पर डे एक से लेकर दो कैपसूल को दिन में दो बार इस्तिमाल करना है इसको इस्तिमाल करते समय डायरेक्ट सनलाइट से इसे बचा कर रखना है और पैकिंग खुलने के बाद इसे एक महिना के अंदर में इस्तिमाल कर लेना है प्रोड़क्ट को ठंडे और सुखे इस्थान पे रखना है और एक और इंपोर्टेंट बात कोई भी प्रोड़क्ट को इस्तमाल करने से पहले डॉक्टर से और एक्सपर्ट से जरूर परामर्श कर लेना चाहिए तो दोस्तों आज के सेसन में हमने जाना की AWPL कोमेगा डॉक्ट क्या है इसे इस्तमाल करने से क्या फायदा है और इस्तमाल करते समय कौन कौन सी सावधानिया बरतनी है तो आई होप दोस्तों आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो मिलते हैं नए वीडियो में नई जनकारी के साथ धन्यवाद उनकारी के सावधानिया जनकारी के साथ